श्रोताओं नमस्कार, निशा नैयर का आज एक बार फिर आपके साथ हूं। कार्यक्रम है कोरोना से जंग जनता के संग। श्रोताओं, कोविड 19 वैश्विक महामारी ने सारी दुनिया को कड़वे और मीठे दोनों तरह के अनुभव कराए हैं। जहां एक तरफ इसके कारण हमारी जीवन शैली में सुधार आया है, वहीं हम स्वास्थ्य स्वच्छता के प्रति सजग हुए हैं। इसके कड़वे अनुभवों की बात करें तो इसका सबसे ज्यादा असर रोजगार और आर्थिक क्षेत्र में दिखाई देता है। बावजूद इसके हम सभी मिलकर इसके खिलाफ जो जंग लड़ रहे हैं, उससे दिनों दिन हमारा जीवन सामान्य होने की दिशा में बढ़ रहा है। लेकिन अभी ये जंग खत्म नहीं हुई है, बल्कि इसकी चुनौतियां बढ़ी हैं और इसका हम सभी को डटकर मुकाबला करना है। श्रोताओं, देश भर में अब कोरोना से ठीक होने वालों की दर बावन दशमलव सात नौ प्रतिशत हो गई है। एक लाख अस्सी हजार से ज्यादा लोग अब तक ठीक हो चुके हैं। कोरोना जांच सुविधाओं को बढ़ाने के लिए भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर लगातार सरकारी और निजी दोनों तरह की प्रयोगशालाओं को मान्यता प्रदान कर रहा है। अब तक देश भर में 248 निजी और छह सरकारी सहित 924 प्रयोगशालाओं को मंजूरी दी जा चुकी है। कोरोना संक्रमण के देश पर प्रभाव, इससे निपटने की तैयारियों और भविष्य की स्थितियों तथा इस बीमारी के खात्मे सहित विभिन्न मुद्दों पर आईसीएमआर के महानिदेशक प्रोफेसर बलराम भार्गव ने आकाशवाणी को विस्तार से जानकारी दी। इस साक्षात्कार का प्रसारण अंग्रेजी में समाचार सेवा प्रभाग नई दिल्ली से किया गया था। श्रोताओं की सुविधा के लिए पेश है इस साक्षात्कार का हिंदी रूपांतरण।
सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि इस वैश्विक महामारी के भारत पर प्रभाव को लेकर आपका क्या आकलन है?
जी बिल्कुल, हमारे सामने सबसे महत्वपूर्ण चुनौती इस महामारी को जांच, आइसोलेशन और नियंत्रण की प्रक्रिया के जरिए नियंत्रित करने की है। यही इस बीमारी से निपटने का मूल सिद्धांत है और इसी का हम अनुसरण कर रहे हैं। भारत में हमने अब तक 60 लाख से अधिक परीक्षण किए हैं और परीक्षणों की संख्या के आधार पर हम इस समय दुनिया में चौथे स्थान पर हैं। संक्रमित होने वाले कई लोग अब ठीक हो गए हैं। भारत में कोरोना के कारण मृत्यु दर अन्य देशों की तुलना में बहुत कम है। लॉकडाउन इस बीमारी के प्रसार को नियंत्रित करने में बहुत प्रभावी साबित हुआ है। लॉकडाउन के दौरान हमने कोरोना से लड़ने के लिए परीक्षण प्रयोगशाला की स्थापना के साथ ही अस्पतालों के बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने, ऑक्सीजन की उपलब्धता के साथ साथ संबंधित जो लोग हैं उनको प्रशिक्षित करने और बीमारी के खिलाफ अपनी तैयारी को और मजबूत करने जैसे काम किए हैं।
ये भी जानना चाहेंगे कि पूरी तैयारी के बाद भी हर दिन हजारों मामले सामने आ रहे हैं, क्या ये स्थितियां आपको चिंता में नहीं डालती?
जी, निश्चित रूप से संक्रमण की स्थिति वास्तव में चिंताजनक है। हालांकि अन्य देशों की तुलना में हम देखें तो भारत में मृत्यु दर कम है, जो संतोष की बात है। हमारे देश में संक्रमण की गति धीमी हो गई है और लोग स्वस्थ हो रहे हैं। इससे हमें इस वायरस के खिलाफ खुद को तैयार करने का समय मिल रहा है।
ये बताइए कि एलिसा परीक्षण कितना प्रभावी है और ये आरटीपीसीआर टेस्ट से कितना अलग है?
देखिए, सबसे पहले मैं स्पष्ट करना चाहूँगा कि एलिसा परीक्षण लाइव संक्रमण की जांच के लिए नहीं है, बल्कि इसका उपयोग सर्वेक्षण उद्देश्यों के लिए किया जा रहा है। यह सर्वेक्षण समुदाय में फैली बीमारी के बारे में पता लगाने या लगभग पंद्रह दिन पहले बीमारी का प्रचलन क्या था, इन जैसी बातों को जानने के लिए किया जा रहा है। एलिसा परीक्षण से उन एंटीबॉडीज का पता चलता है जो कोरोना से लड़ने के दौरान किसी व्यक्ति के शरीर में पैदा होते हैं। यह रोग किसी को संक्रमित करता है तो एलिसा उन लोगों की पहचान करने में मददगार साबित होता है जो संक्रमित हो गए थे लेकिन अब ठीक हो गए हैं। उन मामलों में जहां परीक्षण पॉजिटिव आता है तो हम पूरी जिम्मेदारी के साथ यह कह सकते हैं कि वह व्यक्ति संक्रमित था और उसके फिर से संक्रमित होने की संभावना अब नहीं है।
ये बताइएगा कि क्या ये मान लेना सही है कि संक्रमण और अधिक गंभीर होने वाला है और संक्रमण को कब तक नियंत्रित किया जा सकता है?
देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि यह महामारी पूरी दुनिया में फैल चुकी है। कई देश इस पर नियंत्रण नहीं कर पाए हैं। कुछ देशों में यह बीमारी पिछले चार से पाँच महीनों से है। भारत में तीस जनवरी को पहला मामला दर्ज किया गया था। मार्च, अप्रैल और मई महीने में लगातार मामले सामने आ रहे थे। अब तक हमने इसके प्रसार को रोकने की पूरी कोशिश की है और उम्मीद है कि भविष्य में भी हम ऐसा कर पाएंगे।
हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को लेकर कुछ भ्रम की स्थिति है। इस दवा पर आईसीएमआर और विश्व स्वास्थ्य संगठन की अलग अलग राय क्यों है?
देखिए, चूंकि यह एक एंटीवायरल दवा है, आईसीएमआर केवल निवारक के लिए इस दवा के उपयोग की सलाह देता है। दूसरी बात यह है कि हम इस दवा का उपयोग 50 वर्षों से करते आ रहे हैं। तीसरा, इसमें एंटीवायरल गुण होते हैं। यह प्रोफिलैक्सिस के लिए प्रभावी साबित हो सकती है। इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि यदि हम रविवार को इस दवा की 800 मिलीग्राम खुराक लेते हैं तो उसके बाद अगले रविवार को 400 मिलीलीटर खुराक ली जा सकती है। जब हम इस दवा को इतनी मात्रा में और इस तरीके से लेते हैं तो हमें कोई दुष्प्रभाव नहीं दिखता है। इसका उपयोग पिछले कई वर्षों के दौरान मलेरिया के इलाज के लिए किया जाता रहा है। हालांकि WHO ने अपने परीक्षणों में बड़ी मात्रा वाली खुराक का उपयोग किया था। उन्होंने परीक्षणों को कुछ समय के लिए रोक दिया, लेकिन अब इसे फिर से शुरू कर दिया गया है।
ये बताइएगा कि देश को कब तक इस वायरस से लड़ना होगा? इस लड़ाई में हमारी जीत की क्या संभावना देखते हैं आप?
देखिए, इस लड़ाई में दुनिया को जीतना ही होगा और हमारे देश को भी यह लड़ाई जीतनी ही है। हालांकि यह कहना मुश्किल है कि हम इस लड़ाई को कब जीतेंगे। इसे नियंत्रित करने में कुछ महीने लग सकते हैं। यह लड़ाई तब तक खिंच सकती है जब तक इसका टीका या प्रभावी एंटीवायरल दवा विकसित नहीं की जाती। जब तक हम दोनों मोर्चों में से किसी एक पर सफलता हासिल नहीं करेंगे, तब तक यह लड़ाई जारी रहेगी। मैं यह जरूर कहना चाहूंगा कि देश इस लड़ाई को अच्छी तरह से लड़ रहा है और आगे भी इसी तरह से लड़ता रहेगा।
ऐसा भी कहा जा रहा है कि भारत में कोरोना वायरस अन्य देशों के वायरस से अलग है, तो क्या यह बदलाव संभव है?
देखिए, आपको याद होगा कि हम अपने कुछ छात्रों को इटली से वापस लाए थे।
जी।
हम कुछ तीर्थयात्रियों को भी ईरान से वापस लाए थे, कुछ चीन से आए थे। तो ये तीनों वायरस हमारे यहाँ उपलब्ध थे। जब हमने तीनों की जांच की तो निन्यानवे दशमलव नौ नौ प्रतिशत समानता देखी गई। तीनों एक ही हैं। इसलिए मेरा मानना है कि यह कहना गलत है कि भारत में आया जो वायरस है वो अलग है।
ये बताइएगा कि कोरोना को रोकने के लिए हमारे मुख्य हथियार क्या हैं?
देखिए, कोरोना को रोकने के लिए सबसे प्रमुख हथियार हमेशा फेस मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग जिसे हम शारीरिक दूरी भी कहते हैं या दो गज की दूरी का पालन करना, और जो लक्षण वाले व्यक्ति हैं, जिनमें लक्षण दिख रहे हैं, सिम्टम्स दिख रहे हैं, ऐसे लोगों का परीक्षण करना है। यह भी महत्वपूर्ण है कि हम बुजुर्गों, 10 साल से कम आयु के बच्चों और गर्भवती महिलाओं का खास ध्यान रखें, क्योंकि उन्हें इस बीमारी के संक्रमण से सबसे ज्यादा खतरा है। यदि इन श्रेणियों के लोग संक्रमण की चपेट में आ जाते हैं तो उनके लिए गंभीर स्थिति हो सकती है।
कोरोना की रोकथाम में आईसीएमआर की क्या भूमिका है, कृपया विस्तार से बताइएगा हमें।
देखिए, कोरोना की रोकथाम में आईसीएमआर ने प्रमुख भूमिका निभाई है। जनवरी में हमारी एक लैब थी, हमने धीरे धीरे इसे बढ़ाकर अब पूरे देश में 907 लैब स्थापित कर ली हैं। 60 लाख से अधिक लोगों का परीक्षण किया जा चुका है। अब जो हमारी क्षमता है वह एक दिन में तीन लाख हजार टेस्ट तक पहुंच गई है। हमें सभी संस्थानों, निजी प्रयोगशालाओं आदि से समर्थन भी मिल रहा है। इसके अलावा प्लाज्मा थेरेपी, टीके और दवाओं आदि पर शोध चल रहा है। हम आईसीएमआर में अपने स्तर पर दवाओं को खोजने की कोशिश कर रहे हैं। हमने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन पर आंकड़े जारी किए हैं। हमने वायरस को विखंडित करके वैक्सीन पर काम भी शुरू कर दिया है। आईसीएमआर एक ऐसा संगठन है जिसका मुख्य काम अनुसंधान है और हम आगे भी अपना काम करते रहेंगे।
हमने देखा कि देश में अब तक पांच चरणों में तालाबंदी हुई है, तो ये कितना प्रभावी रहा?
जी बिल्कुल, इस लॉकडाउन से देश को काफी फायदा हुआ है। इस समय का उपयोग पूरे देश के साथ ही राज्य स्तर और जिला स्तर पर प्रयोगशालाओं के निर्माण और स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करने के लिए किया गया। भारत सरकार के सहयोग से कई स्थानों पर परीक्षण प्रयोगशालाओं की स्थापना की गई। सभी जिलों में अस्पतालों की तैयारी सुनिश्चित की गई। लोग अधिक जागरूक हुए हैं। हमने अस्पतालों में बेड, प्रशिक्षित स्वास्थ्यकर्मी, डॉक्टरों, नर्सों, ऑक्सीजन, दवाओं की उपलब्धता भी सुनिश्चित की है।
आईसीएमआर देश में उत्पादित संसाधनों की जांच के बाद उन्हें कोरोना के खिलाफ इस्तेमाल करने की मंजूरी भी दे रहा है। देश में सैकड़ों उद्योग अब पीपीई और मास्क का उत्पादन कर रहे हैं और अब देश में ऐसी वस्तुओं की कमी नहीं है। लॉकडाउन ने हमें यह सब विकसित करने का समय दिया।
आखिरी में ये सवाल कि देश में अब लॉकडाउन खुल गया है तो क्या हम इसके लिए तैयार हैं?
देखिए, देश अब धीरे धीरे क्रमवार तरीके से अनलॉक हो रहा है। अब यह भी महसूस किया जा रहा है कि लॉकडाउन ने सभी लोगों के सोचने के तरीके, यानी जिसे हम माइंडसेट कहते हैं, उसे बदला है। लोग अब अपनी सुरक्षा को लेकर ज़्यादा सचेत हो गए हैं, जो एक बहुत अच्छी बात है।
श्रोताओं, कोरोना की इस जंग को जीतने के लिए हमें शारीरिक और मानसिक दोनों ही स्तर पर सुदृढ़ होना है। शारीरिक शक्ति के लिए हमें अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना है। वहीं मानसिक रूप से सुदृढ़ होने के लिए हमें अपनी एकाग्रता को बढ़ाना है, जिसके लिए योग से अच्छा कोई दूसरा विकल्प नहीं हो सकता। 21 जून को विश्व योगा दिवस हम मनाते ही आ रहे हैं, जो सारे विश्व को योग की शक्ति का संदेश देता है। कोरोना से इस लड़ाई में योग किस तरह से हमें और सशक्त कर सकता है, इस बारे में आकाशवाणी समाचार ने बात की योगाचार्य डॉक्टर आनंद भारती जी से। डॉक्टर भारती, आपका ‘कोरोना से जंग जनता के संग’ कार्यक्रम में स्वागत है। डॉक्टर साहब, वर्तमान में जब पूरा विश्व कोरोना महामारी से जूझ रहा है, इस समय ये कहा जा रहा है कि योगा और आयुर्वेद से हम अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाकर इस संक्रमण से बच सकते हैं। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी हाँ, सबसे पहले तो मैं नमस्कार कहना चाहूँगा। योग और आयुर्वेद जो है वो प्राचीन समय से ही रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मनुष्य के लिए उपयोगी रहे हैं और अभी भी इस स्थिति में भी अगर हम योग और आयुर्वेद को अपनाते हैं तो हम अपने आप को स्वस्थ एवं सुरक्षित रख सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, तो योगा के माध्यम से हम किस प्रकार से अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को हम बढ़ा सकते हैं, इसके लिए कौन-कौन से ऐसे आसन हैं?
जी, सबसे पहले योग अभ्यास में हम सूर्य नमस्कार को रोज के क्रम में कम से कम छह बार करें, छह राउंड करें।
जी।
और उसके बाद जो भी सरल आसन है, जैसे कि बैलेंसिंग आसन है, ताड़ आसन, वृक्षासन, नटराज आसन, जो मानसिक एकाग्रता और शांति के लिए जरूरी है।
जी।
तो इस तरह से हम आगे झुकने वाले, पीछे झुकने वाले, साइड में झुकने वाले, ट्विस्ट करने वाले और गुरुत्वाकर्षण की सीध में करने वाले आसन करके अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते
जी डॉक्टर साहब, कोरोना का संक्रमण श्वसन और फेफड़े को प्रभावित करता है, तो हम अपने श्वसन तंत्र और फेफड़े को किन आसनों के द्वारा संक्रमण से बचा सकते हैं?
हैं। जी, इसमें कि सूर्य नमस्कार के बारह आसन जो मैंने आपको पहले बता दिए हैं।
जी।
उसके अलावा मत्स्य आसन, सर्वांग आसन, उसके साथ साथ प्राणायाम भी बहुत जरूरी है, यौगिक ब्रीदिंग एक्सरसाइज जिसको हम कहते हैं।
जी।
प्राणायाम में कपालभाति, नाड़ी शोधन, उज्जयी, भ्रामरी, इनका हम अभ्यास कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, हमें ऐसे जो आसान आसन हैं उसको हम कैसे कर सकते हैं, हमारे श्रोताओं के लिए हम जानना चाहेंगे।
बताएँ।
सबसे सरल अभ्यास जो है वो खड़े होकर करने वाले हैं।
जी।
तो सूर्य नमस्कार को अब तो सोशल मीडिया की इतनी अवेलेबिलिटी है कि लोग ऑनलाइन देखकर चीज़ों को कर सकते हैं।
जी।
और उसके अलावा बैठकर और लेटकर करने वाले आसन भी उपलब्ध हैं जो कि हम आसानी से कर सकते हैं। अभी विश्व योग दिवस के उपलक्ष्य में भारत सरकार जो है एक प्रोटोकॉल लेकर आ रही है, जिसमें लिस्ट ऑफ़ आसन जो है वो डिसाइड किए गए हैं।
जी। जी।
ये प्रोटोकॉल भारत सरकार की वेबसाइट पे भी उपलब्ध है।
जी।
तो हम ताड़ासन, इसमें पैरों को जोड़कर अंगुलियों को आपस में फंसाकर छत की तरफ़ या आसमान की तरफ़ हम पूरे शरीर को खींचेंगे।
जी।
इसके अलावा त्रिकोण आसन, ये साइड बेंडिंग आसन है।
जी।
फिर बैठकर भद्रासन, गोमुख आसन, फिर सीधा लेटकर उत्तान पादासन, मत्स्यासन और फिर उल्टा लेटकर भुजंगासन, धनुरासन का अभ्यास किया जा सकता है।
जी। जी। डॉक्टर साहब, घरों में बहुत दिनों तक रहने के कारण कई बार ये देखने में आया है कि लोगों को डिप्रेशन का शिकार भी होना पड़ा है। ऐसे में उन्हें उबारने में योगा किस तरह से सहायक हो सकता है?
जी जी। अगर हम योग के बारे में कहें तो योग एक्चुअली अपने आप में पूर्ण चिकित्सा है। ये केवल शारीरिक व्यक्ति, शारीरिक स्वास्थ्य को की देखभाल नहीं करता है, शारीरिक और मानसिक और भावनात्मक सभी रूप से हमारे शरीर को शुद्ध करके संतुलित करता है।
जी।
तो हम बहुत सरलता से डिप्रेशन और इस समय की जो एंजाइटी है लोगों के मन में, घबराहट जो है बनी हुई है, उससे वो आसानी से बाहर निकल सकते हैं।
जी।
तो उसके लिए मुख्य रूप से प्राणायाम के साथ ध्यान का उपयोग भी करना चाहिए। एटलीस्ट रोज 10 से 15 मिनट व्यक्ति को शांत बैठकर श्वास के आवागमन पे ध्यान देना चाहिए या ओम का उच्चारण करना चाहिए या किसी भी शब्द का जिसे वो करना चाहे उच्चारण कर सकता है।
जी।
ध्यान काफी इसमें लाभदायक है डिप्रेशन से बाहर निकलने में। और प्राणायाम प्राणायाम मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है।
जी। डॉक्टर साहब, योगासनों के लिए क्या डॉक्टरी सलाह भी ज़रूरी है?
हाँ, अगर उस व्यक्ति को शारीरिक रूप से कोई तकलीफ है या कोई बहुत ही कम समय के आसपास कोई उपचार हुआ है, सर्जरी हुई है, तो डॉक्टरी सलाह आवश्यक है।
जी। और इसमें कोई उम्र का बंधन तो नहीं है योगा करने के लिए?
हाँ, योग के लिए उम्र की कोई बंधन नहीं है। आ, कोई भी व्यक्ति बच्चे से लेकर बूढ़े तक जो स्वस्थ है शारीरिक और मानसिक रूप से वो इसको कर सकता है, और जो अस्वस्थ है वो डॉक्टर की सलाह लेकर योग शिक्षक मार्गदर्शन में अभ्यास कर सकते हैं।
जी। डॉक्टर साहब, योगासनों के साथ किन बातों का निषेध है?
जी जी। देखिए, सबसे मुख्य चीज है कि जब योगासन हो वो खाली पेट हो ना, और शांत मन से अच्छे वातावरण में योग का अभ्यास होना चाहिए और योगासन के अभ्यास के समय हमारे आसपास की जगह में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जिससे हम टकरा सकें, टकरा जाएँ या हमको चोट लग जाए।
जी।
तो इन बातों का सावधानी रखना चाहिए।
जी।
उसके अलावा योग अभ्यास के शुरू करने से पहले 20 मिनट पहले पानी पिएँ दो गिलास और योग अभ्यास के 20 मिनट बाद दो गिलास पानी पिएँ। इससे योग अभ्यास करने के कारण शरीर के अंदर जो शरीर की जो गतिविधियाँ हैं वो सुचारू हो जाती हैं और शरीर में जो विष बन रहा है वो आसानी से बाहर निकल जाता है।
जी। डॉक्टर साहब 21 जून को हम विश्व योग दिवस मनाने जा रहे हैं। इस बारे में आप हमारे श्रोताओं को क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी जी। इस बार का जो योग दिवस है वो काफ़ी विशेष है और ये योग दिवस लोग अपने घर में बैठकर अपने परिवार के साथ ऑनलाइन माध्यम से जुड़कर मनाएँ और घर बैठकर ही स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।
जी बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। श्रोताओं, कोरोना संक्रमण फैलने से रोकने में और आम जनों को इस संक्रमण से बचाने के लिए स्वास्थ्य, स्वच्छता और सुरक्षा प्रहरियों ने जिस तरह से अपने कार्यों को अंजाम दिया है, वो हम सब भली भांति जानते हैं। इस कार्य में इन कर्मियों को मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रखने और उनमें अवसाद न आए, इसके लिए कोंडागांव पुलिस ने एक अभिनव पहल करते हुए स्पंदन अभियान की शुरुआत की, जिसमें योग के माध्यम से पुलिस कर्मियों को मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रखने में काफी मदद मिल रही है। इस बारे में विस्तार से बताया हमारे संवाददाता निखिलेश मिश्र ने।
पुलिस कर्मियों एवं सुरक्षा बलों के मानसिक एवं शारीरिक स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए एवं कोरोना काल में लगातार ड्यूटी के दौरान होने वाले तनाव को कम करने के उद्देश्य से प्रदेश शासन द्वारा स्पंदन योजना की शुरुआत की गई है। इसी क्रम में कोंडागांव जिले में रक्षित आरक्षित केंद्र के मैदान में योग शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में रक्षित आरक्षित केंद्र के जवान, यातायात पुलिस के जवान एवं कोंडागांव थाना के जवान सहित पुलिस अधीक्षक कार्यालय के कुल सौ से अधिक जवान शामिल हुए, जिन्हें व्यक्तिगत दूरी का पालन करते हुए योग शिक्षक द्वारा योग करवाया गया। स्पंदन अभियान में नियमित रूप से सोमवार, बुधवार एवं शनिवार को जवानों को खेलकूद, शारीरिक व्यायाम एवं योग कराए जाने की योजना है, जिससे कोरोना काल में लगातार ड्यूटी के उत्पन्न होने वाले तनाव एवं अवसाद कम किया जा सके, साथ ही उनके मानसिक एवं शारीरिक स्वास्थ्य को दुरुस्त रखा जा सके।
श्रोताओं, कोरोना महामारी से लड़ते हुए हमें आने वाले समय में न सिर्फ स्वयं को बल्कि देश को भी आगे ले जाना है। इसके लिए हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी का आत्मनिर्भर भारत का संदेश सार्थक करना है। इसके लिए हमें स्वरोजगार को अपनाना है और बढ़ावा भी देना है।
ग्रामीण क्षेत्रों में महिला स्व सहायता समूह इस दिशा में विभिन्न कार्यों को अंजाम दे रहे हैं। ऐसा ही उदाहरण दुर्ग जिले की स्व सहायता समूह की बहनों का है। इस बारे में हमें बता रहे हैं हमारे संवाददाता अभय जवाते।
दुर्ग जिले के अनेकों बाड़ियों में लॉकडाउन के दौरान महिला स्व सहायता समूहों ने बड़े पैमाने पर सब्जियों का उत्पादन किया जा रहा है। बाजार तक ले जाकर अच्छे दामों में विक्रय भी कर रही हैं। बाड़ी में महिलाओं द्वारा जिमीकंद, बरबट्टी, भिंडी, करेला, मेथी और अनेक प्रकार की भाजियों का उत्पादन किया जा रहा है। ग्राम चेटवा धमधा विकास खंड की जागृति स्व सहायता समूह की बाड़ी में उत्पादित सब्जियों ने पूरे गांव की आवश्यकता की पूर्ति की है। जिमीकंदा 700 किलोग्राम, भिंडी 600 किलोग्राम और 150 किलोग्राम भाजियों का उत्पादन किया है। समूह की सदस्य राजेश्वरी ने बताया कि बाड़ी में हर प्रकार की सब्जियां एवं भाजियों का उत्पादन किया जा रहा है और गांव वालों को स्वादिष्ट सब्जियों का स्वाद भी मिल रहा है। सब्जियों के उत्पादन में गौठान में तैयार ऑर्गेनिक खाद का उपयोग किया जा रहा है। तुलनात्मक रूप से बाजार में उपलब्ध सब्जियों से बहुत कम मात्रा में केमिकल होता है, जिसके कारण हमारे बाड़ी में उत्पादित सब्जियों की मांग ज्यादा है। घरेलू कार्य संपन्न करने के पश्चात शेष समय में बाड़ी में कार्य कर अतिरिक्त आमदनी का जरिया बनाया है। स्व सहायता समूह द्वारा भविष्य में इस योजना का विस्तार किया जाएगा।
श्रोताओं, कोविड 19 की वैश्विक महामारी ने समाज के विभिन्न क्षेत्रों को प्रभावित किया है। उसमें महत्वपूर्ण क्षेत्र मांगलिक कार्यों का भी है। इस दौरान वैवाहिक आयोजनों पर भी रोक रही है, लेकिन अब कुछ दिशा निर्देशों के साथ ये पुनः प्रारंभ हुए हैं, जिसके लिए लोग प्रयासरत हैं। कोरोना संक्रमण के इस दौर में वैवाहिक कार्यक्रमों के दौरान होने वाले अनावश्यक खर्चों पर भी नियंत्रण लगा है, जिसके कारण बेवजह खर्च के बोझ से भी लोगों को राहत मिली है। महासमुंद जिले में संपन्न हुए ऐसे ही मांगलिक कार्यों के बारे में बता रहे हैं हमारे संवाददाता आनंद राम साहू।
कोरोना संक्रमण के दौर ने सामान्य जनजीवन को प्रभावित किया है। इस बीच अब बेटियों के हाथ पीले करने में गरीबों को बड़ी सुविधा हो रही है। सोशल और फिजिकल डिस्टेंसिंग की वजह से शादी समारोह का खर्च भी महज 10 से 15 प्रतिशत तक सिमट गया है। इससे खर्चीली शादी से खासकर गरीब वर्ग को बड़ी राहत मिली है। शादी समारोह में वर और वधु दोनों पक्षों को मिलाकर अधिकतम 50 लोगों का जमावड़ा करने की अनुमति मिल रही है। इस वजह से शादी का खर्च घटा है। इससे कमजोर आय वर्ग को बड़ी राहत मिली है। कोरोना का संक्रमण रोकने के लिए लॉकडाउन किया गया। इससे अनेक लोग प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित हुए हैं। वहीं लॉकडाउन में महासमुंद जिले में सकारात्मक सामाजिक बदलाव भी देखने को मिल रहा है। लॉकडाउन के दौरान सबसे बड़ी समस्या उन गरीब परिवारों की थी जिनके घर शादी जैसे मांगलिक कार्यक्रम होने हैं। विभिन्न जाति समाज ने पहले भी वैवाहिक कार्यक्रमों में अनावश्यक खर्चों को कम करने पर जोर दिया, लेकिन इस निर्णय को जमीनी स्तर पर लागू कर पाना मुश्किल हो रहा था। कोरोना संक्रमण के संकट काल में अब ऐसे करने की मजबूरी है और इसे एक नए अवसर के रूप में देखा जा रहा है। सामान्य दिनों में जहां मांगलिक कार्यक्रमों में जन सामान्य अपनी व्यय क्षमता से अधिक खर्च करके अपने सामाजिक रुतबे को पहचान देने का काम करते थे, वहीं गरीब भी अपने बेटे बेटी की शादी धूमधाम से करने के चक्कर में कर्ज के बोझ तले दब जाते थे। इसको चुकाने में कई माता पिता की तो पूरी उम्र बीत जाती है। बदली हुई परिस्थितियों में अब ऐसा नहीं हो रहा है। कोरोना संक्रमण के संकट काल में लोग वैवाहिक कार्यक्रम में होने वाली बेवजह के खर्चों से बच रहे हैं। वर या वधु दोनों पक्ष के तरफ से मात्र 20 से पचास हजार रुपए तक के खर्च में अब शादी जैसे बड़े कार्यक्रम होने लगे हैं। महासमुंद जिले के बागबाहरा अनुविभाग के एसडीएम भागवत जायसवाल ने बताया कि विवाह के लिए न केवल गरीब परिवार की अपितु संपन्न परिवार को भी अनुमति लेने की बाध्यता है। शादी समारोह आयोजित कर रहे परिवारों से पता चल रहा है कि कोरोना संक्रमण के दौर में शादियां कितनी सस्ती हो गई है। दोनों पक्षों का वैवाहिक अनुमानित लागत 20 से पचास हजार रूपए तक सिमट गया है। इससे वर वधु दोनों पक्ष इस विवाह से खुश हैं। यह बदलाव की स्थिति निम्न, मध्यम और उच्च आर्थिक स्थिति वाले सभी वर्गों के लोगों को आकर्षित कर रही है। बागबाहरा विभाग में अब तक छह सौ इक्यावन लोगों को वैवाहिक कार्यक्रम के लिए अनुमति प्रदान किया जा चुका है। इससे सकारात्मक परिणाम को देखते हुए आवेदनों की संख्या भी बढ़ रही है। वहीं प्रशासन भी कोरोना के बीच रहकर आम जनजीवन को सामान्य बनाने में लोगों की मदद कर रहा है। लॉकडाउन की वजह से कई जगह शादियां टालनी पड़ी। अब एक बार फिर विवाह समारोह हो रहे हैं। जन सामान्य की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए लॉकडाउन के दौरान शादी की इजाजत कुछ शर्तों के साथ दी जा रही है। पहले वर पक्ष और वधु पक्ष से दो से चार व्यक्तियों की मौजूदगी में वैवाहिक कार्यक्रम संपन्न कराने की बाध्यता थी। इस नियम को शिथिल करते हुए वर और वधु दोनों पक्षों को मिलाकर अब कुल 50 व्यक्तियों की जमावड़ा की अनुमति दी जा रही है। यह पहली बार हुआ है कि इन शादियों में कोरोना संकट काल के प्रोटोकॉल का पालन करना पड़ रहा है, जैसे मुंह में मास्क लगाना, बार बार हाथ धोना, सामाजिक और शारीरिक दूरी का पालन करना, अधिक भीड़ भाड़ नहीं करना, सामूहिक भोज का आयोजन नहीं करना और अनावश्यक आवागमन नहीं करना आदि प्रमुख नियमों का पालन किया जा रहा है। यह संकट काल जन सामान्य को संदेश दे रहा है कि विवाह जैसे मांगलिक कार्यक्रम भी कम खर्चे और कुछ अनिवार्य पारिवारिक सदस्यों के मध्य कराए जा सकते हैं। इससे अनावश्यक खर्चों पर रोक लगेगी।
श्रोताओं, राज्य सरकार द्वारा जिला स्तर पर बनाए गए क्वारंटाइन सेंटर्स में प्रवासी श्रमिकों और उनके परिवारों के आने का सिलसिला जारी है। जहां प्रदेश सरकार द्वारा उन्हें सभी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है, इन सेंटर्स पर बच्चों के शारीरिक और बौद्धिक विकास को भी ध्यान में रखा जा रहा है। साथ ही महिलाओं और किशोरियों के लिए भी विशेष सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है। बालोद जिले के ऐसे ही क्वारंटाइन सेंटर्स के बारे में हमें जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता जयप्रकाश सिन्हा।
क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे प्रवासी लोगों।
के जो मूलभूत की चीजें हैं उनकी समस्याओं को अब सुविधाओं में तब्दील की जाएगी। इसकी स्थिति भीम कन्हार के क्वारंटाइन सेंटर में देखी जा सकती है, जहां पर रह रहे किशोरी बच्चे एवं महिलाओं के लिए स्वास्थ्यगत उनकी सुरक्षाओं को ध्यान में रखते हुए प्रशासन द्वारा गरिमा किट प्रदान की जा रही है, जिसके चलते वहां किसी भी प्रकार की महिलाओं को होने वाली असुविधाओं से बचा जा सकता है एवं अपना क्वारंटाइन सेंटर में समय व्यतीत कर सकते हैं सुविधापूर्वक। शासन प्रशासन की इस प्रकार की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे महिलाएं, बच्चे एवं सभी लोगों ने प्रशंसा की है, प्रशासन का आभार व्यक्त किया है।
श्रोताओं, आज की कड़ी से चलते चलते हमारे अंचल की नामचीन कलाकार छाया चंद्राकर भी हमें कोरोना से लड़ने का एक संदेश अपनी सुमधुर आवाज में दे रही हैं।
आप जम्मो संगवारी मन ला मोर छाया चंद्राकर के तरफ से जय जोहार। संगवारी हो, जैसे कि हम सब जाना थन कि कोरोना नाम के बीमारी से आज पूरा देश परेशान है, लेकिन हम कुछ सुरक्षा के उपाय अपना के ये संकट ला दूर कर सकत हन। जैसे कि जब तक बहुत जरूरी ना हो घर ले बाहिर मत निकलो, और अगर घर ले बाहिर निकलत हो त अपन नाक और मुंह ला ढक के निकलना है। दूसरा बात ये है संगवारी हो, अपन हाथ ला बार बार साबुन से दिन में कई बार धोना है और बहुत भीड़ भाड़ वाला जगह मन में जाए से हमन ला बचना है संगवारी हो। अगर हम कोई बाहरी व्यक्ति से बात करत हन या मिलत हन तो ओकर से कम से कम एक गज के दूरी बना के हमन ला बात करना है। ये सब सुरक्षा अगर हम अपनाबो तो निश्चित रूप से कोरोना से हम सब बच सकत हन। और एक बात और है संगवारी हो कि हमन ला कोरोना से घबराना नहीं है, बल्कि शासन के जो निर्देश है, जो सुरक्षा के उपाय है, ओला हमन ला मानना है। फिर कोरोना ला हमर से हारे ले पड़ही। और एकरे साथ मैं आप मन के लिए दो लाइन गुनगुनाना चाहत हूँ। आही समय आही रे, पीरा परा जाही रे, मन तै धीरज धर ले मो, मन तै धीरज धर ले मो, आही समय आही रे, पीरा परा जाही रे, मन तै धीरज धर ले मो, मन तै धीरज धर ले मो। मजा लेके देख भला जिनगी तमाशाला, निराशा के छोड़ संसो बंधाए रख आसाला। मजा लेके देख भला जिनगी तमाशाला, निराशा के छोड़ संसो बंधाए रख आसाला। बिना विश्वास जोरे जिंदगी सुनसान है, बिना सरधा के मया पीरा सुखा पान है। पाही उही पाही रे, जे जैसे कमाही रे। मन तै धीरज धर ले मोर, मन तै धीरज धर ले मोर। आही समय आही रे, पीरा परा जाही रे। मन तै धीरज धर ले मोर, मन तै धीरज धर ले मोर, मन तै धीरज धर ले मोर, मन तै धीरज धर ले मोर।
श्रोताओं, अब कार्यक्रम का समय लगभग समाप्त होने को है, इसीलिए एक बार फिर आपसे यही कहना चाहेंगे कि कोरोना से हमारी ये जंग अभी जारी है और हमें बेहद सतर्क और सुरक्षित रहने के लिए केंद्र और राज्य सरकार के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए अपनी जिम्मेवारियों को भी पूरी ईमानदारी से निभाना है, तभी हम इस वैश्विक महामारी से मुक्त हो सकेंगे। इसीलिए जरूरी है कि घरों में ही रहें, सुरक्षित रहें, सुनते रहें आकाशवाणी। साथ ही श्रोताओं, हम आपको याद दिला दें कि समाचारों के अलावा हमारे समसामयिक कार्यक्रमों के लिए आप हमारे Facebook page CHHATTISGARH NEWS ON AIR, Twitter handle C G A I R news और हमारे YouTube channel CHHATTISGARH AIR NEWS से भी रेडियो के अलावा आप मोबाइल से भी जुड़ सकते हैं। कार्यक्रम की अगली कड़ी में 26 जून शुक्रवार को इसी समय दस बजकर तीस मिनट पर हम पुनः मिलेंगे। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।